So hey guys, welcome back to the another video. So guys, अगर आपने fast pay india का आईडी बनवाया है और आपको आईडी के साथ आपका पासवर्ड भी दिया होगा और पिन भी दिया होगा, जो कि एक टेम्परेरी पिन और पासवर्ड होता है, आप उसे चेंज कर सकते हैं। सो गाइस, अगर आप fast pay india यूज़ करते हैं और अगर आप अपना आईडी पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं तो किस तरह से चेंज करना है सारा कुछ प्रोसेस बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर लेना, साथ में शेयर कर देना और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलता रहे। चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले आपको अपना fast pay india ओपन करना होगा। तो यहाँ पर fast pay india ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर हमारा डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। तो अगर आप अपना पासवर्ड को चेंज करना चाहते हो और पिन को चेंज करना चाहते हो तो इसके लिए सिंपली आपको प्रोफाइल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। सो गाइस, जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे इस तरह का एक नया इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर हमारा सारा डिटेल दिया गया है, नाम लिखा हुआ है, नंबर लिखा हुआ है, ईमेल आईडी लिखा हुआ है। नीचे में आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है change password, change pin, forget pin, change theme. So guys, आप यहाँ से अपना पासवर्ड को चेंज कर सकते हो, पिन को चेंज कर सकते हो और अगर आपका पासवर्ड भी पता नहीं है और पिन भी पता नहीं है तो आप इसे फॉरगेट करके वापस से बना सकते हो। तो यहाँ हम सिंपली चेंज करके बताएंगे कि कि आप किस तरह से अपना पासवर्ड को चेंज कर पाएंगे और पिन को भी चेंज कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ चेंज पासवर्ड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे इस तरह का एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो सिंपली आपको आपका पासवर्ड डालना होगा जो कि आप अभी यूज़ कर रहे हो। उसके बाद आपको यहाँ पर न्यू पासवर्ड डालना होगा और कंफर्म करने के लिए फिर से आपको न्यू पासवर्ड डाल देना है। तो यहाँ पर सारा डिटेल फिल कर लेते हैं। सो गाइस, यहाँ पर हमने सारा डिटेल फिल कर लिया, ओल्ड पासवर्ड डाल लिया, न्यू पासवर्ड डाल लिया और कंफर्म करने के लिए यहाँ पर हमने न्यू पासवर्ड डाल लिया। सारा कुछ डिटेल फिल करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई दे रहा है चेंज पासवर्ड का, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। सो गाइस, हमने यहाँ पर क्लिक कर लिया। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर हमारा पासवर्ड चेंज हो चुका है। उसके बाद अगर आपको अपना पिन चेंज करना है तो सिंपली आपको यहाँ प्रोफाइल पर फिर से क्लिक करना होगा, फिर से वही इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर सेकंड नंबर पर लिखा है चेंज पिन, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर अपना करेंट पिन डालना होगा जो कि आप अभी यूज़ करते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर न्यू पिन डालना होगा और कंफर्म करने के लिए फिर से आपको न्यू पिन डालना होगा। तो यहाँ पर सारा कुछ डिटेल फिल कर लेते हैं। सो गाइस, यहाँ पर हमने सारा डिटेल फिल कर लिया, अपना ओल्ड पिन डाल लिया, न्यू पिन डाल लिया और कंफर्म करने के लिए यहाँ पर हमने न्यू पिन डाल लिया। सारा कुछ डिटेल फिल करने के बाद आपको यहाँ चेंज पिन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं।
सो गाइस यहाँ पर हमने क्लिक कर लिया, यहाँ पर हमारा चेंज पिन हो चुका है, हमारा पिन चेंज हो चुका है। तो आप भी अपना पिन को इसी तरीके से चेंज कर सकते हो। सो गाइस उम्मीद है ये वीडियो को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर लेना, साथ में शेयर कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलता रहे। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं एंड कर लेते हैं।